Hello friends and welcome back to Motor Redefined. मैं हूं आपका होस्ट और दोस्त अरिंदम घोष और आज मैं आप लोगों के लिए फाइनली लेकर हाजिर हूं मच अवेटेड बाइक। जी हाँ दोस्तों, सबसे ज़्यादा आप लोगों ने पूछा था अबाउट 2023 अपडेटेड Bajaj Pulsar 150 twin disc और टाइटल थंबनेल से आप लोगों ने समझ लिया होगा। video के दौरान मैं आप लोगों के साथ बाइक की एक Detailed Review शेयर करूंगा, क्या यहाँ पर चेंज हुई है, कितना आपको ज़्यादा प्राइस पे करना होगा, Mileage, फीचर, स्पेसिफिकेशन सब कुछ मैं आप लोगों को बताऊंगा। और video के अंत तक आप लोगों को ये भी पता चल जाएगा कि 2023 में ये बाइक खरीदना आप लोगों के लिए कितना ज़्यादा सही हो सकता है अगर आप इसको मार्केट में इसकी कॉम्पिटिशन के साथ कंपेयर करते हैं। और दोस्तों आगे बढ़ने से पहले very special thanks to Rolta Bajaj Baguiati for providing me this bike ताकि मैं आप लोगों तक ये रिव्यू पहुंचा सकूं। अगर आप लोग वेस्ट बंगाल के हावड़ा, हुगली, कोलकाता में रहते हैं और आप कोई भी बजाज की प्रोडक्ट खरीदना चाहते हैं, बिल्कुल आप शोरूम को कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। डिटेल्स भी आपको आपके स्क्रीन पर दिख रही होगी। तो चलिए दोस्तों रिव्यू शुरू करते हैं। तो चलिए दोस्तों वॉक अराउंड स्टार्ट करते हैं 2023 अपडेटेड Bajaj Pulsar 150 twin disc। और सबसे पहले मैं आप लोगों को यहाँ पर हुई दो बड़ी चेंज के बारे में बता दूं। एक तो चेंज आप लोग ये देख पा रहे हैं कि यहाँ पर जो OBD2 की स्टिकरिंग है वो यहाँ पर कंपनी करके भेजती है। अब इसका मतलब क्या है, वैसे तो अगर आप इसकी ओवरऑल डिजाइन देख रहे हैं या फिर अगर आप कलरिंग वगैरह देख रहे हैं तो जैसे पहले मिला करती थी वही आपको अभी भी मिल रही है, कोई चीज नहीं है। पहले भी कंपनी यहाँ पर sparkle black red, black blue और ब्लैक सिल्वर के साथ इसको प्रोड्यूस किया करती थी मार्केट में, अभी भी आपको वही मिल रही है। तो कलर में वैसा कोई चीज नहीं है, कॉस्मेटिक कोई चीज नहीं है। लेकिन फिर चेंज क्या है मैं आपको बता दूं। देखिए OBD2 अपडेट में ये हो रहा है ना कि अंदरूनी चेंज की जा रही है, सेंसर्स वगैरह में चेंज किया जा रहा है ताकि BS6 Phase 2 की जो एमिशन नॉर्म है उसको और ज्यादा स्ट्रिक्टली कंप्लाई किया जा सके, ताकि इसको और ज्यादा एनवायरनमेंट फ्रेंडली बनाया जा सके और साथ ही इसकी जो परफॉर्मेंस उसको भी बढ़ाया जा सके। बाकी देखिए परफॉर्मेंस टेस्ट के लिए जो राइड रिव्यू है बहुत जल्द मैं आप लोगों के चैनल पर लाने वाला हूं। तो अगर आपको video पसंद आ रही है तो video में एक लाइक कर दीजिएगा और चैनल को अगर आप सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब करके बेल बटन दबाना प्लीज मत भूलिएगा। साथ ही में बता दूं सेकंड जो अपडेट आप देख पा रहे हैं वो है इसकी ये E20 वाली अपडेट। अब E20 में है क्या, बहुत सारी video मैंने आप लोगों को कहा है 20% इथेनॉल और 80% पेट्रोल के साथ फ्लेक्स फ्यूल अगर इंडियन गवर्नमेंट मार्केट में ला भी देती है, स्टार्ट कर भी देती है, उसके लिए भी ये जो इंजन आप देख पा रहे हैं बिल्कुल रन कर सकती है उस फ्यूल के साथ भी, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। तो आप कह सकते हैं कि फ्यूचर रेडी बाइक मिल रही है। इसके साथ एक चीज मैं आप लोगों को और बता दूं, चाहे यामाहा, टीवीएस, हीरो, होंडा मतलब या फिर कोई भी हो जाए, बजाज को भी आप ले लीजिए, ये जो E20 वाली मॉडल जो भी आपको अभी दिख रही है मार्केट में, चाहे कोई भी कंपनी की हो, वो सारी जो बाइक है ना अभी की जो नॉर्मल पेट्रोल है उसके साथ भी आराम से रन कर सकती है, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। बहुत सब आप लोगों ने बहुत ज़्यादा पूछा था इसके बारे में, तो ये भी मैंने आप लोगों को बता दिया। अब ठीक है, बाइक में आप लोगों को ये दो चेंज देखने को मिल रही है, ये मैंने आपको बता दिया है, लेकिन यहाँ पर आउटर तो कोई चीज़ नहीं है, स्टिकरिंग हटा दे तो समझेंगे कैसे। देखिए पहले ना ये जो फ्यूल रिफिलिंग यूनिट है ये पहले आप लोगों को सिल्वर कलर में मिलती थी, अभी आप लोगों को ब्लैक कलर में देखने को मिल रही है। तो यही एक विजिबल डिफरेंस है जिसको देखकर आप समझ सकते हैं कि अगर स्टिकरिंग नहीं भी है तो क्या ये OBD2 वाली अपडेट वाली बाइक है या नहीं। अब देखिए इतनी सारी चीज़ों के बारे में मैंने आप लोगों को बता दिया है, तो अब ये भी जान लेना जरूरी है कि भाई प्राइस में क्या है, पहले कितना मिलता था अभी कितना मिल रहा है। पहले आप लोगों को करीबन 1,43,900 तक में देखने को मिलती थी और अभी आप लोगों को ये 1,44,724 रुपीज़ में देखने में मिल रही है। तो आप कह सकते हैं कि 700 से 800 रुपए तक यहाँ पर बढ़ी है। बाकी मेरे ख्याल से बहुत ज़्यादा इंक्रीज नहीं हुआ है, काफ़ी दिनों बाद ये मार्केट में दोबारा आई है। बाकी आप लोगों का क्या कहना है मतलब ये प्राइस के बारे में अपडेट के बाद बिल्कुल आप नीचे कमेंट में लिखकर बताइएगा। और अब मैं आप लोगों को बाइक में और क्या क्या देखने में मिल रहा है वो मैं आप लोगों को बता दूं। अगर आप इसकी की ऑन कर रहे हैं तो आप देख सकते हैं, मतलब की को अगर आप देख रहे हैं तो जैसे पहले मिला करती थी नॉर्मल सी की वही आपको मिल रही है, कोई चेंज नहीं है। और अगर आप यहाँ पर ऑन भी करते हैं की को तो यहाँ पर ये जो हेडलैम्प है नहीं जलेगी। अब तब तक नहीं जलेगी जब तक आप इसकी ये जो इग्निशन उसको ऑन नहीं कर रहे हो। जैसे इग्निशन ऑन कर रहे हैं, चाहे हेडलैम्प हो चाहे पायलट लैंप हो, ये बल्ब की आपको मतलब पहले भी मिलती थी वही आप लोग को इल्यूमिनेशन करती हुई दोबारा दिखेगी। और साथ ही इग्निशन ऑन करने के बाद ही आप लोग यहाँ पर हाई बीम और लो बीम को भी मतलब एक्सेस कर सकते हैं। और साथ ही आप जैसे पहले आप लोगों को मिला करता था ये मतलब ये वाइजर, ठीक है, देन ये फ्लेक्सिबल टर्न इंडिकेटर्स बल्ब का, देन ये बजाज की लोगो वगैरह, सारी चीज़ें सेम है, कोई चीज़ यहाँ पर नहीं है। बाकी ये अगर आप लोग देख रहे हैं स्टिकरिंग वगैरह पहले की तरह ही मिल रही है। नीचे अगर आप लोग आ रहे हैं तो फेक कार्बन फाइबर की फिनिश के साथ आप लोग को एक काफ़ी तगड़ी वाली फाइबर की मडगार्ड भी मिल रही है। आप लोग ये सस्पेंशन देख पा रहे हैं थर्टी सेवन एम की मिल रही है और टेलीस्कोपिक फोक है, <laughs> यूएसडी तो है नहीं। और अगर आप टायर वगैरह देख रहे हैं तो 90 बाई 90 सेक्शन की मिल रही है with 17 inches of alloy wheel. Safety अगर आप लोग देखते हैं तो सिंगल चैनल एबीएस जैसे पहले मिला करती थी अभी भी मिल रही है। एक चीज आप लोग देखिए, ये जो रिंग आप लोग देख पा रहे हैं ये एबीएस के लिए है, लेकिन सेम आप लोगों को इस तरीके के रिंग पीछे भी देखने को मिलेगा टायर में, लेकिन वो एबीएस के लिए नहीं है, वो रियर व्हील लिफ्टर प्रोटेक्शन के लिए आप लोग कह सकते हैं, ठीक है। और अगर आप लोग ये डिस्क देख रहे हैं तो दो सौ अस्सी एमएम की मिल रही है, इसमें भी कोई चीज़ नहीं है। बाकी कैलिपर वगैरह जैसे नॉर्मल है वही मिल रही है, इसमें कोई ब्रांडिंग वगैरह नहीं है। तो सामने में अगर आप देख रहे हैं तो कोई चीज़ नहीं है। हाँ, अगर आप लोग इंजन में आते हैं तो दोस्तों ये भी बता दूं यहाँ पर भी कोई चीज़ नहीं है। बाकी power house of the bike है, 149.5 cc SOHC two valve air cooled fuel injected engine जो पहले मिलती थी वही मिल रही है। पावर मतलब अगर आप पावर फिगर्स वगैरह देख रहे हैं वो भी बिल्कुल सेम है, 14 पीएस की मैक्स पावर और 13.25 न्यूटन मीटर की मैक्स टॉर्क। बाकी आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर जो किक स्टार्ट वगैरह अभी भी कंपनी यहाँ पर प्रोड्यूस नहीं कर रही है। बाकी एक चीज़ यहाँ पर देखने लायक है, P one fifty, Pulsar one twenty five, N S one twenty five, उन सारी बाइकों में ना कंपनी ने ये D T S I technology हटा दिया है, लेकिन अभी भी कंपनी ये वन फिफ्टी ट्वेंटी में ये टेक्नोलॉजी यूज़ कर रही है। बाकी एक चीज़ देखने लायक है, अगर आप डी टी एस I हटा भी रहे हैं ना तो परफॉर्मेंस में कोई मतलब, मतलब इंक्रीज ही हो रही है। अगर आप माइलेज भी देखते हैं तो इंक्रीज ही देखने को मिल रही है, ठीक है। तो ये मतलब बहुत सारा मिथ फैला हुआ है कि अगर डी टी एस I हट जा रही है तो परफॉर्मेंस और माइलेज घट जाएगी, बाकी ऐसा बिल्कुल भी है नहीं। और अगर आप लोग ये नीचे देख रहे हैं तो ये इंजन काउल वगैरह अगर आप देख रहे हैं तो मतलब काफ़ी अच्छी क्वालिटी की तगड़ी है और फाइबर की मिल रही है। अगर आप ये फुट रेस्ट और ये जो ब्रेक लीवर वगैरह देख रहे हैं तो इसकी भी क्वालिटी बहुत सही है। और पीछे चलते ही मैं आप लोग को यहाँ पर इसकी जो एग्जॉस्ट साउंड है सबसे पहले ये सुना देता हूँ।
अब दोस्तों ये चीज़ बहुत ज़्यादा क्लियर है कि इंजन में बहुत ज़्यादा कोई चेंज तो हुई नहीं है, उसकी वजह से अगर आप एग्जॉस्ट साउंड देख रहे हैं इसमें भी बहुत ज़्यादा कोई चेंज मुझे तो समझ में नहीं आ रही। अगर आप लोग को आई है तो बिल्कुल आप नीचे कमेंट कीजिएगा। और देखिए अभी बाइक को एक बार दोबारा ऑन कर देते हैं, लेकिन वैसे कोई फ़र्क आपको समझ में आएगा नहीं जब तक आप इसकी इग्निशन को ऑन नहीं करेंगे। ये जो पल्सर की या मतलब जो एक लेजेंड कह सकते हैं कि जो रियर टेल लैंप आप लोग को यहाँ मिल रही है वो जल्दी भी नहीं दिखेगी। बाकी एलईडी की पहले भी मिलती थी, अभी भी मिल रही है। सेम सामने की तरफ आप लोगों को फ्लेक्सिबल टर्न इंडिकेटर्स बल्ब की मिल रही है, रिफ्लेक्टर है, नंबर प्लेट लगाने की जगह भी मिल रहा है। और अगर आप लोग यहाँ पर टायर देखते हैं तो बिल्कुल सेम है, 120 बाई 80 सेक्शन की आप लोगों को एक काफ़ी चौड़ी टायर मिल रही है with 17 inches of alloy wheel, 230 mm की ये डिस्क देख पा रहे हैं। जैसे मैंने आप लोगों को बताया था यहाँ पर आप लोगों को ये एबीएस के लिए नहीं है, ये रियर व्हील लिफ्टर प्रोटेक्शन के लिए आप लोगों को मिल रहा है। और एंड्योरेंस की यहाँ पर जो डुअल शॉक अब्जॉर्बर है वो आप लोगों को पहले भी मिलता था, अभी भी मिल रहा है। और अब अगर मैं आप लोगों को यहाँ पर डायमेंशन के बारे में बताऊँ तो सीट हाइट आप लोगों को करीबन 795 mm की मिल रही है। तो अगर आपकी हाइट अराउंड 5354 तक की है, बाइक को आप आराम से राइड कर सकते हैं, मैनेज कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। एक चीज़ ऑब्जर्वेशन है मैं आपको बताना चाहूँगा, अगर आप लोग राइडर सीट देख रहे हैं ना, इसकी जो सॉफ्टनेस है उससे ज़्यादा सॉफ्ट आप लोगों को पिलियन सीट देखने को मिलेगी। मैंने काफ़ी ज़्यादा टाइम इसको एक्सपीरियंस किया है, देन मैं आप लोगों को ये बता रहा हूँ। बाकी स्प्लिट सीट का ऑप्शन है, अगर आप लोग Pulsar 150 या नियॉन 150 में जाते हैं तो वहाँ पर आप लोग को सिंगल सीट भी देखने को मिलती है। और पीछे पकड़ के बैठने के लिए पिलियन के लिए यहाँ पर आप देख सकते हैं काफ़ी तगड़ी वाली एक ग्रैब हैंडल भी दिया गया ताकि एक्सेलरेशन के टाइम पे गिरने का डर ना बने। और साथ ही अगर मैं आप लोगों को टैंक बताऊं तो ये ग्यारह लीटर की नहीं है दोस्तों, ये पंद्रह लीटर की है और माइलेज भी आप लोगों को करीबन चालीस से पैंतालीस किलोमीटर तक की एक्सपेक्टेशन आप रख सकते हैं। बाकी बहुत सारी चीज़ों पर डिपेंड करती है, जैसे आप क्लच थ्रॉटल गियर कितना ज़्यादा यूज़ कर रहे हैं, कितना ज़्यादा रेव कर रहे हैं बाइक को, इन सारी चीज़ों पर भी जो माइलेज है बहुत ज़्यादा डिपेंड करती है। और वही अगर आप लोग यहाँ पर ये ग्राउंड क्लियरेंस देख रहे हैं 165 mm की है। और अगर आप लोग वेट देख रहे हैं नियॉन या फिर Pulsar 150 की जो आ, मतलब वेट है वो 148 किलोग्राम की है, लेकिन जब आप इस बाइक पर आ रहे हैं ट्विन डिस्क मॉडल में तो यहाँ पर इसकी वेट दो किलो पड़ती है जो कि है 150 किलोग्राम की। अब लेफ्ट साइड में अगर मैं आप लोगों को बताऊं तो आप देख सकते हैं काफ़ी तगड़ी सी यहाँ पर आपको ये जो साड़ी गार्ड है वो मिल रही है, लेकिन हाँ लेडीज फुटरेस्ट आपको देखने में नहीं मिलेगी, उसके लिए दो ढाई सौ रुपये आपको एक्स्ट्रा खर्चा करना होगा। और आप लोग यहाँ पर देखिए ये बॉक्स के साथ स्विंगार्म मिल रही है, ये ओपन चेन सिस्टम है दोस्तों, मैं इसको यूज़ भी करता हूँ इस बाइक को, तो आपको थोड़ा सा यहाँ पर ध्यान देना होगा ताकि इसकी जो परफॉर्मेंस है वो भी सही मिले, मतलब मैं बेसिकली मेंटेनेंस की बात कर रहा हूँ, और आप लोगों को इसकी जो लाइफ है वो भी सही देखने को मिले। साथ ही आप देख सकते हैं यहाँ पर मेन स्टैंड है, साइड स्टैंड है और side stand engine cut off sensor भी मिल रही है ताकि आप लोगों को ऑन रोड काफ़ी हद तक ये एक्सीडेंट से राहत दे सके। बाकी यहाँ पर आपको स्टडी सी जो मतलब स्क्रैच गार्ड वगैरह वो भी देखने को मिलती है, जो यहाँ पर कंपनी अलग से भेजती है, इसके लिए आप लोगों को एक भी पैसा एक्स्ट्रा खर्चा नहीं करना होगा। तो सारी चीज़ों के बारे में मैंने आप लोग को बता दिया है। और अब बात करते हैं अबाउट द हैंडल बार, जो कि फ्लॉक्सी पॉइंट पहले मिला करती थी वही मिल रही है। ये पास लाइट का switch, high beam, low beam, turn indicators, horn loud है, बाकी अभी मतलब क्लोज स्पेस में तो और ज़्यादा लाउड लग रही है। और अगर राइट में आते हैं तो ये इंजन किल स्विच है और नीचे है इंजन ऑन करने का स्विच। बाकी एग्जॉस्ट साउंड मैंने आप लोगों को ऑलरेडी सुना दिया है। अब अगर आप ये आइकॉनिक वाली इसके लुक पर आते हैं, आप देख सकते हैं पूरा एक बार ये स्वाइप लेती है, टैकोमीटर मिल रहा है, engine malfunction light, RPM light, stamp. एक बार दोबारा इसको ऑफ करके ऑन करें तो अब देखिए साइड स्टैंड इंडिकेटर, देन जो service indicator, low battery indicator वगैरह आप लोग यहाँ पर देख पा रहे हैं। देन स्पीडोमीटर है, देन यहाँ पर आप लोगों को जो आप देख सकते हैं average fuel economy for trip one, trip two, then आप लोगों को ओडोमीटर, डिस्टेंस टू एम्प्टी वगैरह भी आप लोगों को देखिए आप देखने में मिलती है। और ये जो फ्यूल गैस सेंसर है वो भी आप लोग यहाँ पर देख पा रहे हैं। बाकी average fuel economy, instantaneous fuel economy और डिस्टेंस टू एम्प्टी सारी चीज़ें आप लोग यहाँ पर देख पाते हैं। तो बाइक के बारे में मैंने आप लोगों को कंप्लीटली बता दिया है। अब थोड़ी सी कंपैरिजन करते हैं इसकी टफेस्ट कॉम्पिटिटर्स के साथ, ताकि ये मैं आप लोगों को बता सकूं कि कितना ज़्यादा सही है 2023 में ये बाइक आप लोगों के लिए खरीदना। अब देखिए अगर आप लोग एफ के साथ कंपेयर कर रहे हैं, मैं basically F Z S version four के बारे में बात कर रहा हूँ, तो वहाँ पर देखिए अगर आप टायर वगैरह देख रहे हैं तो डेफिनेटली यहाँ से वहाँ पर आपको थोड़ी सी मोटी ही देखने को मिलेगी। बाकी सस्पेंशन अगर आप देख रहे हैं बहुत ज़्यादा चेंज नहीं है। अगर आप लोग मतलब वहाँ पर टू एटी टू एम की डिस्क है, यहाँ पर टू एटी की, तो ये भी बहुत ज़्यादा डिफरेंस पैदा नहीं करती है। वहाँ पर अगर आप लोग रियर सस्पेंशन वगैरह देख रहे हैं तो वहाँ पर आप लोग को मोनोशॉक मिलती है, बाकी यहाँ पर आप लोग को डुअल मिल रही है। और अगर आप लोग मतलब यहाँ पर सेफ्टी वगैरह देख रहे हैं तो एफ से भी बहुत ज़्यादा रियर सेक्शन में आप लोगों को डिफरेंस देखने में नहीं मिलेगी। लेकिन डिफरेंस क्या है वो अभी थोड़े अपडेट होकर आई है। आप लोगों को एलईडी हेडलैम्प देखने को मिलता है, ब्लूटूथ एनेबल मीटर कंसोल है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आप लोगों को अगर चाहिए थी एफ में आप बिल्कुल जा सकते हैं, क्योंकि देखिए वहाँ पर अगर आप लोग जा रहे हैं तो one lakh fifty one thousand तक पे करता है, तो वो बिल्कुल सही भी है। लेकिन यहाँ पर ना पावर ज़्यादा है, वहाँ पर पावर का ट्वेल्व पॉइंट फोर पी एस की मैक्स पावर है, तो वो जो पावर में डिफरेंस है चलाते वक्त आप लोगों को बिल्कुल एफ में पता चलने वाला है। बाकी वो बाइक भी बहुत सही है, लेकिन मैं आपको बताया कि डिफरेंस क्या है। अब अगर आप इसको अपाचे से कंपेयर करते हैं तो देखिए दो वहाँ पर आपको देखने को मिलती है, स्टैंडर्ड वर्जन और ब्लूटूथ वाली वर्जन। स्टैंडर्ड वर्जन अगर आप देखते हैं तो वो आप, आप लोगों को करीबन one lakh forty seven, one lakh forty eight thousand तक मिलेगी, और अगर आप लोग ब्लूटूथ पे जाते हैं तो वो भी आप लोगों को करीबन one lakh fifty one thousand तक में ही मिल जाएगा। तो अगर आप इसको स्टैंडर्ड वर्जन से भी कंपेयर कर रहे हैं, हाँ वहाँ पर पावर ज़्यादा है, sixteen point zero four P S की पावर है और उसकी वेट भी कम है। अगर आप लोग देखते हैं तो मतलब वहाँ पर 138 किलोग्राम की वेट है। लेकिन अगर आप लोग टायर वगैरह देख रहे हैं, फ्रंट टायर बिल्कुल सेम है, सामने की जो डिस्क है वो यहाँ पर चौड़ी है। Then अगर आप लोग सस्पेंशन देखते हैं वो भी चौड़ा है। सस्पेंशन पीछे वहाँ पर भी आप लोगों को डुअल मिलता है, यहाँ पर भी डुअल मिल रहा है। बाकी अगर आप लोग टायर देख रहे हैं तो वो भी आप लोगों को सेम ही देखने को मिलती है। और डिस्क वगैरह अगर आप लोग पीछे की देख रहे हैं अपाचे से, तो यहाँ पर आप लोगों को ज़्यादा तगड़ी देखने को मिलती है, ज़्यादा मतलब बड़ी है। ओवरऑल अगर आप लोग देखते हैं तो देखिए वहाँ पर अगर आप लोग को ब्लूटूथ वगैरह चाहिए, ठीक है, अगर आप लोगों को मतलब अपाचे की जो लुक है वो सही लगती है, परफॉर्मेंस उसको सही लगता है, और अभी तो वहाँ पर एलईडी हेडलैम्प भी है, तो वो सारी चीज़ों के लिए आप अगर आप लोग वन लाख फोर्टी एट से one lakh fifty one thousand तक पे करना चाहते हैं वो भी काफ़ी अच्छी बाइक है। लेकिन वहाँ पर क्या है ना, वहाँ पर आप लोग को वाइब्रेशन की शिकायत रहेगी। लेकिन जब आप इस बाइक पर आ रहे हैं ना, अब मैं आप लोगों को बताता हूँ, यहाँ पर एक पल्सर की जो डीएनए है वो मिल रही है, पल्सर की जो आइकॉनिक लुक है वो मिल रहा है, अच्छा आप लोगों को कंफर्ट देखने को मिलता है, वाइब्रेशन इसमें बहुत कम है, माइलेज भी आप लोगों को फोर्टी टू फोर्टी फाइव किलोमीटर तक ही देखने को मिल जाएगी। और अभी तो इसमें ओ बी डी टू और ई ट्वेंटी की अपडेट भी आ चुकी है। चाहे आप कॉलेज गोइंग है, ऑफिस गोइंग है, या फिर आप मतलब मिड एज मतलब मिडिल एज वाली आप पर्सन है, कोई भी आप है, मतलब इस एज ग्रुप में आप कभी भी बिलोंग करते हैं, ये बाइक आप लोगों के लिए काफ़ी सही बनती है, क्योंकि इसमें हैंडलिंग जो है वो भी काफ़ी गजब की है। तो अगर आपकी बजट अराउंड one lakh forty five thousand तक में थी 2023 में पल्सर आपको सही लगती थी, तो अभी आप ये बाइक बिल्कुल खरीद सकते हैं। बाकी दोस्तों ये था मेरा वर्डिक्ट। आप लोगों को बाइक कैसी लगी अपडेट के बाद, आप लोग बाइक कितना ज़्यादा खरीदना पसंद करेंगे बिल्कुल नीचे कमेंट कीजिएगा। आशा करता हूँ वीडियो आपको पसंद आई होगी। बहुत जल्द मिलता है एक नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ। Till then ride safe and जय हिंद।